आतिशी मुझे एक बात बताई एक और आरोप लगाएगा बीजेपी की तरफ से कि ट्रांस्पोर्ट मिनिस्टर कैलाज गैलोट को बोर्ड का चेर्मेन कैसे बना दिया गया आतिशी जी से मेरा दो ही सवाल है मनुझ जी मैं एक सवाल लेता हूँ फिर आप आको आतिशी जी मेरी बात तुरी नहीं हो इंदे रही है इसलिए मैं उनसे सवाल करूँ आतिशी जी यह मेरा दूसरा सवाल यही था कि एक मिनिस्टर चेर्मेन कैसे हो सकता है डी टीटीसी का ये बताई ही आतिशी जी सवाल मनुझ जी ये कर रहे हैं, सवाल मनुझ जी ये कर रहे हैं, एक मिनिस्टर डीटीसी का चेर्मेन कैसे हो सकता है? मैं एक चीज छारिफाय करना चाती हूं, लेकिन मुझे अबी तक उनकी बात से ये सफष्ट नहीं हुआ है, क्यों कह रहे हैं कि साड़े तीनार करोड का घोटाला है, यह को कह रहे हैं, यह को खेह रहे हैं, साड़े तीन घजार का बारा साल के लिए बसो की अमसी थी तीनार क कि ऐसे समय बरबाद करने से किसी का कोई फाइदा नहीं हो सुनिए मेरी बाद कि आप नहीं है प्रवक्ता नहीं है प्रवक्ता जवाब देंगे मैं तो आप से सवाल कर रहा हूं मैं आपको ये कह रहा हूं कि आप बातों को घुमाएं ना अब सीधा सीधा जवाब देंगे आप ये बताईए कि एक ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर को डीटीसी बोर्ड का चेर्मिन कैसे बनाया गया विवेक जी पहले विवेक जी एक सेकिन पहले इस बात क्या सपष्ट जवाब होना चाहिए ये कोई मैं बहुत घुमाफिरा नहीं रही बात को मनोज तिवारी जी बताएं किया 35 करोड का घोटाला हुआ या 35 करोड का घोटाला नहीं हुआ जवाब अगर ध्यान से सुन रही होती तो शायद आपने इस सवाल दुबारा नहीं पूझा उता मैं मनोज जी से दुबारा क्या देता हूँ कि आपकी सवाल का जवाब दे देंगा मनोज जी आप 35 करोड का क्यों जिक्र कर रहें ते एक बार डीटेल से बताए और अपना दोनों सवाल दो रहे है प्लीज आतिसी जी आप अप हमारी बात को या तो समझ नहीं पा रहे हैं आप तो सुन लो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये 35 करोड का ही घोटाला है और घोटाला कितने का है ये जाच हो रही है नहीं आप से कह रहा हूं कि इसमें तिवारी जी कुछ तो स्पष्ट कर दीजिए 87 लाख की बस आनी है और 35 करोड रुपिया मेंटेनेंस होगा इसके पिछे कितना घोटाला हुआ होगा कितनी बड़ी डील हुई होगी ये एक जांच का विशे है और दूसरा प्रश्ण है दूसरा प्रश्ण है आज दूसरा मेरा सवाल है कि एक मिनिस्टर को डीटीसी चेर्मेन कैसे बनाया जा सकता है कभी ऐसा नहीं हुआ इसके पिछे क्या रणनीती है देखे तिवारी जी ये तो आप अपनी केंद्र सरकार की जाके सारी कमिटियां देख लेंगे तो मंतरी ही चेर्मेन होते हैं जादा तर सरकारी कमिटियों की तो इसके तो सवाल ही नहीं है नहीं डीटीसी का कभी नहीं कोई मंतरी हुआ दूसरी बात सुन लीजिए मैं तो सुरूँगा मैं disturb नहीं करूँगा विल्कुल नहीं करूँगा उनकी सारी committees, corporations, commissions में देखिए जादातर chairman आपके मंतरी ही होते हैं तो इसलिए ये तो कोई सवाल ही नहीं है नहीं नहीं दूसरी बात आप ये कह रहे हैं कि बस की खरीद में गोटाला हुआ ये आपका सवाल है न तो मैं तो यही आपसे कह रहे थी जब tender complete ही नहीं हुआ जब कोई बस खरीदी ही नहीं गई तो गोटाला कैसे हो गया ये बिल्कुल आपका जादूई गरनित है और क्यूंकि आपका ये जादूई गरनित है इसलिए मनोज तिवारी जी आप अभी तक बता नहीं पा रहे हैं कि क्या गोटाला हुआ है या नहीं हुआ है और कितने का गोटाला हुआ है विवेक जी इनकी समस्या ये है कि ये परेशान है अर्विंद केजरिवाल की बढ़ती हुई लोक्त्रियता से इसलिए इन्हें रोज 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 कुछ मंगना तारोब बनाके लाने होते हैं जैसा मैंने कहा साथ साल से ये लोग डेड़ सो से जादा केस आम आदमी पार्टी की सरकार पर अर्विंद केजरिवाल के मंतरियों पर अर्विन केजरीवाल के विधायकों पे कर चुके साथ साल में एक पैसे का बरश्टाचार ये लोग साबित नहीं कर पाएं सीबी आई लगा दी, एडी लगा दी दिल फुरिस लगा दी मैं सवाल पूछ लेता हूँ अप अप शिगोफा हमें एक पैसे का बरश्टाचा नहीं हुआ क्योंकि ये एक कटर इमानदार सरकार है